नमस्कार दोस्तों कैसे हैं मैं आपका अपना श्रावन से आप दोस्तों इस समय जिलास्तरिये प्रतिभाग होज प्रतिवगिता एक्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12-2 के बीच राजस्तान के 270 270 प्रिक्षा केंद रुपी दी है पांचमी चटी साथमी आठमी नवी दसमी ग्यार में बारवी और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो सॉलिशन सील सी सीकर के यूटूब चल प्लेटफॉम पर क्यों सही कह रहा हूं बोलो पेपर कैसा रहा बजा आया देखो ओमार सीट मिली हाना एक इतना सुन्दर सा पेपर आपके पास आया अबजेक् का मकसद के लस्क Gillis अ एडिशन नहीं है इसएक्जाम का मकसद है कि 1516 7 nov में ही बच्चे को बता दिया जाए ओमार सीट क्या होती ओम क्या होती भी उसने एक कदम बढ़ाया अपने अच्छे वहशे की तरब तो ये वीडियो सोलुशन आप देख रहे हैं हर क्लास का अलगले वीडियो सोलुशन है पूरा वीडियो सोलुशन देखें आपको किसी भी प्रश्चन में लगता है कि हमने सोलुशन गलत दे दिया तो प्लीज आप अपना नाम अपनी क्लास अपना रोल नंबर प्रोकुशन नंबर लिखके मेरे इस नंबर पे डबल नाइन टू एट सेवन थ्री डबल एट डबल एडवार्ट सुटर रहे हैं आप लोग बोलो हाया ना और 27 तारी की ही रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी यहीं रहेगी अब फिर से एक बास स्लाइट देख लिए डीटी एसी डोट टील सी परिवार्वार्ट के लिए एक्जाम हो गई वीडियो सोलिशन देख लिया डाउट खतम हो गए आंसर मिला लिए नंबर चोड़ लिए ओके डियर रिजल्ट कर आएगा धाना आपको स्कार कर दिये जाएंगे लो लिस्ट पड़ी वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखाओगा ना कि किस जिले में हम लोग कब आ रहे हैं बाकी स्लाइड भी देख लो आप हमारी साइड पे हाँ सीकर चूरू जुनुनू अजमे रास समन्द की डैट् कि आपको पता पांच मार्श से लेके सोड़ा मार्श तक लगातार में फंक्शन कर रहा हूं हां मैं खुद आ रहा हूं सा बिलकुल 29 के 29 दिले में खुद कवर करने आऊंगा नो डाउट लोड रहेगा बागदूरी रहेगी लेकिन दोस्तों जहुपड़ीं बैठी तक रहेगा मेरा आज के 26 साल पहले सीकर में मैं कोचिंग स्टार्ट किया था माफी चाता हूं गलत सब्सक्राम ले रहा हूं अपने आपने कैरियर का स्टैडिकेस थाई आज तो लोग नकल करते हैं यहां आज तो चलते बाजार में कोई भी अपने खेला लगा लेता है ले किसी को तोड के बनी TLC मूल बीज है एक विचार बीज है जो जमी फोड के बनी और इसलिए दोस्तों आज 270 गार्डियन साब सोचके देखो जाजस्तान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एक्जाम पेपर की क्वालिटी आपके सामने है अल्टीमेट पेपर उसका रिजल्ट इतना क्या जाएगा डेट और टाइम आप जिरूर प्लीज वाच कर लें हाँ पुर्षकार बितना समारों में सबी मेरे अपने साधरामंत रिते हैं जिन बच्चों ने एक्जाम दी है उनको तो आने आना है अन्य बच्चे भी मोटिवेस्टन सेमिनार भी होगा वहाँ उस उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आपा सकते हैं वसे इस कोरणा के टाइम में मेरे शाम के लाइव सेस्टन से बहुत से परतेक्ष एपरतेक्ष मेरे अपने जुड़ेवे हैं आपको धाना ना वे डेली शाम को साधे 6 वजे CLCC कर Facebook पेज, CLCC कर YouTube चैनल और श्रवन CLC मेर आपका लाइव देखते हैं तो सिर्दमें आंगों पानी आ गया उस दिन पता लगा कि दोस्तों अखीकत यह है बगवान कुष्ण की बात आज बहुत अच्छी लगी करम को मन से क्या जाए तो फल की इच्छा करने कहा हो सकता नहीं है फल बगवान अपने आप देता है तो फंक्षन मनी आपाए तो फिर पुरुषकार देने के लिए सांस्ता की विवसाइक जिम्मेदारी नहीं है फ्रेंडी जिम्मेदर फिर भी हमारी है हाँ सीकर कभी आओगे तो दिये दिया जाएगा आप सोचो कि उधेपूर फंक्षन तार मुवापस उधेपूर पुरुष प्रुषकार बाद में ले सकते हैं मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूं फंक्षन जिस डिस्टिक एड़कॉर्टर फंक्षन भी आपको पुरुषकार लेना है तो प्लीज खुद आना पड़ेगा एडमिट कार साथ लाना होगा और नगत पुरुषकार के लिए आपको अपन आपके खुद के जिले में आ रहा है आपसे बात करने के लिए हर दिन सुबह साम दोनु टाइम मीटिंग्स लोड रहेगा और फिर भी जुनून है फिर किसी जहांपनी भी बैटी को आई टीम भेजना है फिर किसी सामाने से परिवार के बच्चे को दिल्ली एम्स भेजना ह posts turn, but alémле बढ़ए तो की बढ़एला साब खावार को पुरा करने के लिए हम जिले जिल्ले गाओं घाओं डगर ढगर घूम रहे हैं क्योंकि माफ्य चाहता हूं उन लोग्त रुखवाले में धर में अर्थ भी है और गाइड लान भी है श्रहण और सील्सी तो उनके सार्ती ह जिनके घर में यह नहीं पता आईटी में क्या होती है अर्थ का भी थोड़ा भाव है थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है और गवराएं नहीं आपके साथ आपका श्रवण है ना आपकी सील्सी है ना करेंगे और मेरे सारे अपने प्लीज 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 निवेदर आपके भाई का सारे अपने इस विजो सव में इसको नाम विजो सो बोल दो आप सब साधरामंति से तेम सील्सी तोड़े विल डिसकस अबाउट डिटीए सी पेपर 2022 फर्स्ट किशन है हमारे पास हूं इन्वेंटेड एलेक्ट्रिक जनेरेटर यानि विद्य जनित्र का अविस्कार किस ने किया तो हम जानते हैं कि जो माइकल फेराडे थे उन्होंने इसका क्या करा था डिसकवरी करा था तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा फॉर्थ ऑप् लेंस का फॉर्मूला यहां पर देखना पड़ेगा तो हम जानते हैं कि जब भी हमें लेंस की पावर का फॉर्मूला देखना होता है विद रस्पेक्ट टू फॉकल लेंथ तब हमारे पास फॉर्मूला आता है वन डिवाइड बाई हंड्रेट मल्टिप्लाई बाई फॉक प्रतिविंब कहां बनेगा बहुत इंट्रेस्टिंग किश्यन है तो हम जानते हैं कि यह जो प्रतिविंब है यह बनेगा आधी फोकल लेंथ पे चलिए नेक्स्ट किश्यन की तरफ हम चलते हैं फोर्थ नंबर कुश्यन है हमारे पास इफ 10 to the power 10 इलेक्ट्रोंस आर रिमूवड फ्रों ए नियूटरल बोडी द चार्ज ऑन द बोडी द चार्ज ऑन द बोडी द चार्ज ऑन द बोडी इस देखिए हमारे पास क्या है कोई neutral body है ठीक है कोई भी हमारे पास क्या हो सकती है neutral body अगर हमें यहाँ से electron remove करना है तो दिमाग लगाईए जब भी हम यहाँ से electron remove करेंगे किसी भी neutral body में से तो automatic सी बात है कि जो भी sign आएगा वो क्या आएगा positive का sign रहेगा यानि हमारे पास positive वाला ही answer आएगा neutral में से minus में बाहर निकालना है तो सीधी सी बात है positive वाला answer आपको टिक करना था तो यहाँ पे positive वाले इतने सारे option से अब बात ही आती है कि कौन सा option है जो बिलकुल correct होगा तो देखते हैं हम आगे इस question को देखिए यह बोल रहे हैं कि 10 to the power 10 electron remove कर दिये अगर हम electron की बात करें 1.6 into 10 to the power 19 कुलाम क्या होता है चार्ज होता है तो यहां से अगर हम 10 to the power 10 जो है वो remove करना है तो सोचे अगर हम यहां से remove करेंगे 10 to the power 10 को तो यह इस में से minus हो जाएगा तो 19 में से अगर हम 10 minus करेंगे तो finally हमारे पास answer क्या आजाएगा 10 to the power minus का 9 यानि B option क्या हो जाएगा बिलकुल correct हो जाएगा next question देखिएगा आप लोग next question है the V.I. graph characteristics of four circuit elements are shown below which among the following is an omic conductor यानि हमें देखना है कि जो भी अपने पास om low है उसके according कौन work करता है इन चारो graph में से तो om low क्या बोलता है बच्चों कि जो V होता है वो directly proportional किसके होगा I के होगा यानि जैसे जैसे V increase होगा वैसे वैसे I भी क्या होगा increase होगा तो यहाँ पर देखिए ऐसा graph कौन सा है क्या ये graph V और I के directly proportional को बताता है नहीं बिलकुल भी नहीं शो कर रहा है क्या ये भी directly proportional को सो कर रहा है नहीं क्या ये V और I के directly proportional को सो कर रहा नहीं जी ये भी नहीं कर रहा हम देखते हैं कि V और I के directly proportional की अगर हम बात करें तो मैंने X axis पे V को रखा I को Y axis पे रखा V बढ़ते ही आई भी साथ साथ क्या हो जाएगा increase हो जाएगा तो ऐसा graph हमारे को third option में मिल रहा है यानि third option क्या हो गया बिलकुल correct next question देखिए next question है the magnetic field produced due to a circular wire at its center is यानि किसी गोली तार द्वारा उत्पन चुम्ब की छेतर इसके केंदर पर होगा तो हमें यह देखना है तो हम जानते हैं कि बिलकुल सेंटर की अगर बात करें तो हमेंसा perpendicular होता है क्या होता है बच्चों perpendicular होता है तो answer क्या हो जाएगा यहां पर देखिए fourth option perpendicular to the plane of the wire चलिए next question देखते है next question है potential difference between a live wire and the neutral wire तो हम जानते हैं कि अगर हम किसी neutral wire की बात करें और किसी live wire की बात करें तो वहां पर हमेंसा जो difference होता है voltage का वह होता है 220 voltage यानि भी option क्या हो जाएगा बिलकुल correct next question देखिएगा आप लोग next question है हमारे पास 8th number question electric motor converts बिलकुल आसान सा question है कि electric motor convert किसको करती है तो हम जानते हैं electric motor है तो electrical energy को convert करेगी क्या करेगी electrical energy को convert करेगी किसमे mechanical energy में तो यहां पर option देखिएगा electrical energy into mechanical energy यानि second option क्या हो जाएगा बिलकुल ही correct हो जाएगा I hope आप लोगों को समझ आ रहे होंगे सारे के सारे solutions अब हम बढ़ते हैं 9th number question की दरफ देखिए 9th number question है electron enters a magnetic field whose direction is perpendicular to the velocity of the electron then यानि हमें यह देखना है कि एक electron चुम्ब की छेतर में प्रवेस करता है यदि चुम्ब की छेतर की दिसा electron के लंबवत हो तो हमें पता है कि perpendicular जब भी होता है तो वहाँ पर answer क्या आएगा the speed of the electron will be remain same perpendicular की बात कर रहे हैं तो हमारे पास बिलकुल ही same रहेगी जो भी electron की speed है तो 9th number question भी बच्चों आप लोगों को समझ में आ गया होगा अब हम चलते हैं next question की तरफ देखिए next question है अमारे पास the major cause of environmental pollution is यानि परियावरन परदूशन का सबसे बड़ा कारण है तो हम जानते हैं कि जितना भी fossil fuel होता है उसका हम use करते हैं तो उससे harmful gases release होती है तो इसका सिदा सांसर क्या चला जाएगा use of fossil fuels next question देखिएगा आप लोग next question है 11 number question today which renewable energy source provide India with the most energy यानि हमें देखना है कि कौन से यहाँ पे option है कौन सा option है जो आज नवीनी करन योग्य उर्जा स्रोत का सबसे अधिक energy प्रदान करने वाला हो तो हम जानते हैं कि solar energy बहुत ज़्यादा हमें हमारे लिए useful है next question देखिए 12 number question which color of visible light has minimum frequency frequency हमें minimum देखनी है तो हम जानते हैं कि अगर हम बात करें विब गियोर की तो हमारे पास जो minimum frequency आती है वो आती है violet color की next question है हमारे पास 13 number question an object is placed 40 cm from concave mirror mirror कौन सा है हमारे पास concave है और 40 cm दूर पोल से रखा गया है और इसके focal length जो है वो 20 है तो हम जानते हैं कि अगर focal length 20 है और उसकी बिलकुल double पे क्या रखा है कोई भी object रखा है तो हम जानते हैं mirror की जो image होगी वो क्या होगी बिलकुल ही real होगी inverted होगी और क्या होगी size में same होगी यानि first option क्या हो जाएगा बिलकुल correct हो जाएगा अब हम चलते हैं 14th number question की तरफ 14th number question है हमारे पास equivalent resistance between A and B will be and A तथा B के मध्य तुल्य प्रतिरोध होगा देखे हमारे पास यह जो resistance है वो कुछ इस प्रकार है 10 ohm 10 ohm 10 ohm जो parallel arrange कि यह हैं अब देखे अगर हमारे पास parallel sequence होती है तो हम क्या लिखते हैं उसका formula equivalent resistance का और एकवस्ट इएगे हम 10 then Rs. जगे क्या PayPal को लिखेंगे 10 यहां पए अगर हम इसमेस customer करते है तो finally हमारे पास आंसर आएगा 3 divided by 10 तो 1 upon our request हो गया 3 divided by 10 अगर हम इसे solve करेंगे तो आर हमारे पास आएगा 10 by 3 तो यहां हम option को consider करेंगे first option को 10 by 3 तो यहां पर first option क्या हो जाएगा बिलकुल correct अब हम चलते हैं 14th number question की तरफ 14th number question 15th number question है हमारे पास a charge particle moves with velocity V in a uniform magnetic field B the magnetic force experienced by the particle is okay तो हमें देखना है कि अगर एक आवेशित कर्ण V velocity तथा B चुम्ब की छेतर में गति करता है तो कर्ण पर जो आरोपित force होगा वो क्या होगा तो हमें देखना है कि इसका correct answer क्या होगा क्या वो force always 0 होगा नहीं हमें पता नहीं होता है 0 कभी भी 0 नहीं होगा 0 if B vector are perpendicular या 0 if B vector and V vector are parallel तो हमें पता है कि जब भी पैरलल के हम बात करेंगे जब भी हम पैरलल के बात करेंगे वी वेक्टर एंड वी वेक्टर के तब हमारे पास जो magnetic force है वो क्या होगा जीरो होगा चले नेक्स्ट क्यूशन लास्ट क्यूशन है physics पार्ट का वर्चुल इमेज लार्जर लें द अब्शक्ट कैन भी देखिए सिधी से बात है वर्चुल के अगर हम बात करें वर्चुल की बात करें और लार्जर इमेज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो हम यूज करेंगे मीरर वो क्या होगा हमेसा कौन के होगा तो question number 17 से start हो रहा है chemistry part और question number 13 तक रहेगा जिसमें हमारे पास देखिए पहला question जो है वो को जिस प्रकार है जिंक plus 2, 2 electron then it will give a jink in solid state देखिए इस reaction में हमारे पास जो है वो जिंक plus 2 की form है 2 electron jink जो है वो gain कर रहा है वो हम जानते हैं जब भी electron gain होता है तो इस reaction को हम क्या बोलते हैं reduction reaction बोलते हैं क्या बोलते हैं बच्चों reduction reaction इसका मतलब यहाँ पे second option क्या हो जाएगा एक्दम correct हो जाए है next question की तरफ next question है brass is a mixture of brass क्या होता है brass एक alloy होता है और alloy क्या है एक mixture होता है जो बहुत सारे metal से मिलके बना होता है तो brass जो है alloy हो गया अब हमें बात करनी है कि इस brass में कौन-कौन से metals जो है वो use होती है तो हम जानते हैं कि brass के formation में copper and zinc जो होती है वो very useful होती है तो copper और zinc का जो mixer होता है वही क्या होता है brass चलिए अब हम चलते हैं next question की तरफ next question है luster is a हमारे पास options है sign property sound property तो देखिए हम जानते हैं कि जो luster होता है और वो एक sign property होती है यानि जब भी कोई metal sign करती है तो वहां हम time use करते हैं luster तो यहां पी first option क्या हो जाता ह एक दम correct चलिए अब हम चलते हैं next question की तरफ next question है which of the following is a false statement यानि wrong statement को हमें यहां पे select करना है देखिए oxygen is a non-metall यह तो correct है iron is a metal यह भी correct है mercury is a metal यह भी correct है last option is germanium is a metal यह एक wrong statement है because germanium क्या होता है एक metaloid होता है क्या होता है बच्चों germanium एक metal होता है तो साफ और हमें अच्छे से दिखाई दे रहा है कि यहां पे लिखा हुआ है metal जो कि क्या हो गया wrong हो गया अब हम जलते हैं next question की तरफ next question है a metal present in liquid state is यानि आसी कौन सी metal है जो liquid form में present होती है तो हम जानते ह है mercury क्या होती है liquid state में present होती है अब हम चलते है next question की तरफ next question है which of the following is highly reactive metal तो हमने देखा है reactivity series में सबसे उपर की तरफ जो metal आती हो लीथियम होती है उसके बाद में potassium, sodium, calcium तो highly reactive पूछा है तो सबसे उपर की तरफ को होने lithium तो lithium क्या हो जाती है highly reactive metal हो जाती है अब हम चलते है next question की तरफ next question है which of the following group contain noble metals हमें देखना था कि noble metals कोन कोन सी होती है तो हम जानते है noble metal होती है हमारे पास silver, gold and platinum तो हमारे पास option जो है वो बिलकुल correct हो जाता है first option silver, gold and platinum देखिए next question next question है valency of magnesium is magnesium की valency आप लोगों को बतानी है तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं magnesium magnesium का जो atomic number होता है वो होता है बच्चो 12 अब हम इसका electronic configuration लिखते हैं तो electronic configuration हो जाएगा 282 और यहाँ पर देखिए second cell में 8 electron आ गए तो यहाँ पर यह two electron donate करने की tendency रखता है तो कितने electron donate करने की tendency हो तो यही इसके क्या हो जाएगी valency तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा first option यानि two answer is correct चलिए हम चलते हैं next question की तरफ an aqueous solution with pH equals 2 is यानि जो pH 2 वाला solution है वो किस nature का होगा तो हम जानते हैं कि अगर pH 7 होती है किसी भी solution की तो वो neutral होता है और 7 से अगर कम pH होगी तो वो सारा का सारा solution क्या हो जाएगा बच्चों acidic हो जाएगा वो 7 से जादा pH है तो वो क्या हो जाएगा basic solution हो जाएगा और हमारे पास यहाँ पर question में है पी तो 2 क्या होता है 7 से कम तो इसका answer क्या हो जाएगा acidic I hope आप लोगों को अच्छे सा समझ आ रहे होंगे सारे के सारे questions चलिए अब हम देखते हैं अगला question the chemical formula of gypsum is बहुत ही easy question था कि gypsum का chemical formula क्या होता है हम जानते हैं कि calcium sulfate के साथ अगर two molecules of water aid हो जाए तो यह बन जाता है हमारे पास gypsum तो यहाँ पे CAS of water to a store क्या हो जाएगा जब समका correct answer चलिए next question which of the following is a base यानि base कौन सा है हमें देखना है देखिए NS3 की अगर हम बात करें तो NS3 के पास क्या होते हैं two loan pair होते हैं और loan pair अगर donate करने की tendency हो तो वो क्या कर लाता है base कर लाता है तो यहाँ पे NS3 क्या हो गया base पर फिर भी हम यहाँ पे options देखते हैं देखिए असील क्या है अच प्लस donate करने की tendency रख रहा है यह acid है अस 204 भी क्या है acid sulfuric acid अचनो 3 भी क्या है acid है तो हमारे पास question था base कौन सा है तो base का answer क्या आगया simply second option यानि ammonia चलिए next question देखिए rcu plus plus one electron ठीक है this is हमें देखना है कि यह जो reaction है यह क्या denote कर रही है देखिए यह copper plus one electron gain करा और अभी अभी एक ऐसा question आया था उसमें हमने देखा कि जब भी electron gain होई क्या होई बच्चों gain होई तो उस reaction को हम क्या बोलते है reduction बोलते हैं यानि यहाँ पर कौन सा option correct हो जाएगा बिलकुल correct हो जाएगा यहाँ पर second option चलिए अब हम चलते हैं next question की तरफ among the following which is metalloid यानि metalloid कौन सा है तो बिलकुल इजी सा है metalloid कौन कौन से होते हैं आप लोग जानते हैं प्रियोडिक टेवल आप लोग ने पड़ा होगा तो उसमें हम देखते हैं कि जो germanium होता है वो क्या होता है एक metalloid होता है जबकि यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहे हैं other element वो metalloid नहीं है चलिए next question देखते हैं the following reaction is an example of यानि जो reaction देवी है यह कौन सी reaction का example है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक reactant है और reactant break हो रहा है product में जब भी reactant break होता है तो उसे हम कौन सी reaction बोलते हैं decomposition reaction कौन सी बोल देंगे बच्चों decomposition यानि यहाँ पर first option एकदम correct हो गया next question है which of the following is a strong acid हमें देखना है कि strong acid कौन सा होता है देखियो option है S2O4 strong acid होता है क्या oxalic acid strong है नहीं क्या ethanoic acid strong है नहीं ethanoic acid और oxalic acid दोनों ही कैसे होते हैं बच्चों वीक होते हैं जबकि S2O4 यानि sulfuric acid क्या होता है strong acid होता है यह option क्या हो जाएग एक दम correct चलिए next question देखते हैं formula of iron rust करें तो हम जानते हैं कि कोई भी अगर iron हो उसके साथ अगर oxygen aid हो जाए और वहां पर H2O यानि water का molecule आ जाए तो इससे दीरे दीरे वो iron जो है convert होने लगता है और उस iron का क्या हो जाता है oxidation हो जाता है और वह convert हो जाता है F2O3.xs2o में यानि यह जो formula है यह iron की rust का formula हो गया very very important है यह F2O3.xs2o बहुत ही अच्छा सा question था तो आप लोगों को इसका आंसो टिक करना था F2O3.xs2o ओके अब हम चलते हैं next question की तरव the substance formed in a reaction is called यानि किसी भी reaction में अगर कोई substance form होता है तो वो substance क्या क्या लाएगा हम जानते हैं कि कोई भी मान लो a plus b है और इस reaction से कोई C substance form हो रहा है तो C को क्या बोलेंगे product बहुत ही easy सा answer था तो हमारे पास यहाँ पर option second क्या हो जाता है बिल्कुल correct हो जाता है हमें थेंगे तो थर्ट क्यों गीश्न है Station कर से एले हमें हमें देखना है कि light reaction जो होती है वह कहाँ पर होती है तो देखिए हमारे पास ip route संस सिर्वाभ भेन आम मैंटरिक्षम होती है ट्रोम में में आम में ट्रिक किसे देखेंगे स्ट्रोमा को देखेंगे तो ांसर क्या हो जाएगा रंस युज़ क्रेक्षन हो लेकिन हम जानते है जितने भी साक्ट्स प्लान्ट प्लांट होंगे उनमें क्या होगा सी एम पाथवे होगा बहुत ही आसान सा किशन था ये नेक्स्ट किशन देखिए 36 नंबर किशन विंग्स ओफ बैट एंड विंग्स ओफ बर्ड्स आर एक्जाम्पल ओफ तो हम जानते हैं कि जो चमकादड के पंक है और जो पक्सी के पंक है इन दोन की स्ट्रक्चर क्या होती है बच्चों डिफ्रेंट होती है स्ट्रक्चर क्या होती है डिफ्रेंट लेकिन जो वर्क होगा वो वर्क क्या होगा दोनों का ही बच्चों सेम होगा तो जो वर्क सेम होता है वो स्ट्रक्चर डिफ्रेंट होती है तो इस टाइप ओर्गन को हम ब बाटना है तो देखिए यहां पर फर्स्ट ऑप्चन है राइजोम जिंजर बिल्कुल सही है ओके यहां पर देखिए ट्यूबर एंड पोटेटो भी सही है लेकिन आप देख सकते हैं मल्ब कभी भी स्वीट पोटेटो नहीं हो सकता यानि फोर्त क्या है बिल्कुल नेक्स्ट कि तरफ हम चलते हैं नेक्स्ट किशन देखिए थर्टी इट नंबर किशन नेम देपार्ट ऑफ दो ब्रेन देट कंट्रोल्स इन्वोल्यूंट्री एक्शन यानि जितने भी हमारे बोडी के अनेचिक वर्क होते हैं उनको कंट्रोल करने वाला होता है मैडूला यहां पर फॉर्ट ऑप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट नेक्स्ट किशन देखेगा आप लोग नेक्स्ट किशन थर्टी नंबर किशन है वाट इस दे यूनिट ऑफ इन हैरिटन्स इन लिविंग और गयनिजम में जो अनुवानसिक्ता होती है उसकी यूनिट क्या स्कृष्ट हाइट्रो क्लोरीक आप जानते हैं हाइट्रो क्लोरीक आप होता है तो यहां पर राइटल सेन ने में और नेक्स्ट किशन देखेगा विच्ट होर्मॉन इस यहां Q-11 C आप banco क्लोशिंग के लिए यहां जिम्म specimen होता है और उस एसिड का नेम होता है एपसेसिक एसिड तो ऑप्शन नंबर हमारे पास फॉस्ट क्या हो जाता है बिल्कुल करेक्ट बहुत ही आसान आसान से किशन है जलिए नेक्स्ट किशन देखते हैं 42 नंबर किशन बच्चो धहन रखना सिनाप्टिक जंक्शन पे जो कैमेकल रिलीज होता है उसे हम बोलते हैं न्यूरो 96 क्या हो जायगा Kelly सिनाप्टिक जंक्षन पे रिलीसों वाला हॉर्म medicines होता है नियूरो ट्रांस्मीटर फॉर्थ ऑप्शन इस करक्ट देखिए नेक्स्ट कुशन है 43 नंबर कुशन अब फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस हम जानते हैं कि जो फर्टिलाइजेशन होता है वो कभी यूट्रियस में नहीं होता है फर्टिलाइजेशन हमेशा गेस तो हम जानते हैं ओजोन लेयर को ज्यादा से ज्यादा अफेक्ट करने वाली जो गेस होती है वो होती क्लोरो फ्लोरो कार्बन यानि यहां पर सी अफसी सैकंड ऑफजिन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट नेक्स्ट कुशन की तरह बढ़ते हैं नेक्स्ट कुशन 45 नंबर कुशन is not an example of in-situ conservation यानि in-situ conservation का example नहीं है तो देखिए हम बात करते हैं देखिए बायो स्फियर रिजर्व इन-सी तु का example है नेसनल पार्क भी क्या है in-situ का example यानि पर सारे की सारी क्या है in-situ का example जबकि जो बॉतनिकल गार्डन है वो एक in-situ का example नहीं है next question देखते हैं 46 number question which of the following ratio is the genotypic ratio of die hybrid cross यानि हम बात कर रहे हैं die hybrid cross की और उसमें हम देखना है देखते हैं genotypic ratio क्या देखते हैं genotypic ratio देखे एक होता है phenotypic ratio अगर यहां पर question पूछा होता phenotypic ratio तब तो आप बिल्कुल correct करते 9331 इस ratio को लेकिन यहां पर question को आप लोगों को बहुत ध्यान से पढ़ना था पूछा था genotypic ratio तो हम genotypic ratio की जो बात करते हैं तो यह ratio होता है 12241 to ratio 1 ratio to ratio 1 तो अगर आप लोगोंने second option करा होगा तो यह wrong होगा क्योंकि यह तो phenotypic ratio होता है बच्चों पूछा जिनो टिपिक ratio है तो जिनो टिपिक ratio यानि third option क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट चलिए next question की तरफ चलते हैं 47 number question देखिए 47 number question वेजिटेटिव प्रोपेगेशन रफ फर्मेशन आफ न्यू प्लांट फ्रॉम देखिए कुछन को ध्यान से देखिएगा पूछ रहे हैं वेजिटेटिव प्रोपेगेशन वेजिटेटिव की बात कर हो रहे हैं तो वेजिटेटिव में हम कभी भी फ्लावर को यंकूड नहीं करते हैं तो जहां-जहां फ्लावर का ही देखिए तो यह तो यह यहां पर है यहां पे आपके है लेकिन आप देख सकते है स्टेम् रूट और यूज्स यह तीना ही किसमें यूज वWhy में इन तीनों से ही क्या होता है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन तो यहां पर फॉर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट चली नेक्स्ट किशन की तरह बढ़ते हैं 48 नंबर के शर्व जाइगोट विच हैज एन एक्स क्रोमोजोम इन हैरिटेड फ्रॉम दे फा अगर हम बात करें फिमेल की तो हमारे पास फादर से हमें एक्स क्रोमोजोम मिला है और फिमेल के पास क्रोमोजोम एक्स से होता है तो फिमेल हमेसा एक्स क्रोमोजोम ही देगी तो यहां पर देखिए एक्स क्रोमोजोम फिमेल का हो गया और मेल का भी क्या हो गया एक्स क्रो एक युगमराज जिसमें एक्स गुर्ण सुत्र की वनसान गती पिता से प्राप्त होती है वह विक्सित होगा तो उससे क्या फॉर्म होईगी गल यानि लड़की का बढ़त होईगा चली नेक्स्ट किस्ट की तरफ हम बढ़ते हैं एक फॉर्टिनाइन नंबर किशन है एवलुशन ऑफ वाइल्ड के बेस इस एन एक्जामपल ऑफ तो हम जानते हैं कि जो वाइल्ड के बेस होती है उसका एवलुशन एक अच्छा एक्जामपल है किसका आर्टीफिशियल सेलेक्शन का तो यहां पर फॉस्ट ऑप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट नेक्स्ट किशन देखिए लास्ट किशन है बायो के पॉर्शन का आइडेंटिफाइद कारेक्ट पाथ यूरेन इन रहीमन यानि हमें यूरीन का करेक्ट पाथ देखना है तो हम जानते हैं कि जो फॉर्मेशन होगा तो वह सबसे पहले किडमी से होगा यानि किडमी से होएगा फिल्ट्रेशन जो होगा वह किडमी से होएगा ठीक है उसके बाद अगर हम बढ़ें तो यूरेटर की तरफ यूरेटर आएगा देन हम बात करते हैं तो यूरीनरी ब्लेडर में यूरीन इखटा होएगा यूरीनरी ब्लेडर में यूरीन क होचेगा इसका मतलब यह क्या होगा इसका correct pathway kidney kidney then ureter ureter then urinary bladder and last is urethra it means fourth option is correct hello dear student myself narautam जाएंगी team mathematics today will be discuss that DTSC solution of class 10th question number 51 hai x minus a whole square x plus a whole square y plus b all square और यह equal to 4x by और आपको इसकी वह लिए पता कर नहीं है ठीक है तो अब इसका all square करता है x square plus a square plus 2ax plus y square plus b square plus 2by equal to 4ax 4 को अंदर multiply कर दो प्लस 4by यह x और यह x एक हो जाएगा तो उदर 4 है उदर 2 हो जाएगा यह हो जाएगा x square plus a square minus का 2ax और यह होगा y square plus b square और सहम यह दर आके minus का होगा minus का 2by equal to 0 अब यह formula बन गया और यह formula बन गया यह बन गया y minus b का whole square का और equal to में 0 आगा अब इसमें एक चीज़ देखा इसमें important concept होगा कि यह एक square number है square को मतलब यह positive होगा negative number का square भी क्या होता है positive होता है यह भी positive value है और यह भी positive होता है तो दो positive number को add करने पर 0 आ सकता है क्या कभी भी नहीं आएगा दो positive number को add करने पर 0 कभी नहीं आएगा तो इसका मलब क्या होगा एक ही case में possible है यह भी 0 होगा और यह भी जिरो दोनों 0 को एकटो लोगे तब जीरो प्लस 0 इकटो जीरो होगा आप समझ में इसका मलब क्या होगा X-1 की value क्या होगी 0 होगी और Y-B की value क्या होगी 0 होगी यहां से आ रहा है X equal to here अब आपको इसकी value बता कर नहीं है तो X की जगए तो ए रख दो यह जाएगा ए और Y की जगए रख दो और minus A B ऐसा कैसा तो A B minus A B क्या होगा जीरो तो इसका अंत्र होगा second option clear clear आसाम साथ की सुन्दा आसाम सा को जपता next question करें यह परसेंट X परसेंट ओफ यह का X परसेंट यह होगा X बटे 100 एक्क्वल टो होगा 1 परसेंट ओफ जैड जैड का 1 परसेंट असा निकाल दे 4 доступ on 100 तरेंड्रेट सेंडेट वैना कैंच में分享 होगा तो क्या यह इन्टो एक्सक्राइओ एक्सक्राइओ यह इसक्राइओ इसक्वन परसेंट एक्स का 1 kap यह ववे और 80 Arabic आंगे है नेक्स है ज्राट फिर्च सेट आफ एगस अजेए परसेंट एक्स का ज्रवी को निदेट वन पर्षेंट ओफ वाई का वन पर्षेंट के इक अब यहां से आ यहां सर्देट एक्सध्र लाइब थयर मुझ गई प्रेंड विलियो इस्के वेली बता नहीं है तो यह एकसी के जी नहीं कि पंपने लेंगे या फिर भाय की विया रखेंगे या पर यह तो जैड़ और और जाए यह रखेंगे एक से इकोल तू बना गया ठीक है और एकस की बाझेट रखते हैं यहां पर यह एकसी बीडिन तो इक सब्सक्राइब क्यों बात तो फिलीव इक साथ में अ सब्सक्राइब प्लस ब्लस बनेंटु बगा वन प्लस फन प्लस बैसे सब्सक्राटब्स करना यह तो यह आख47那么 सौड करने में नेच्ट पूसेन था स्कॉख ट्राइंगल विद वटक्स इक seven लोगा स्ट अब देदो एसको बी BBC कैसे निकलेगी अट्यम च्रेंट सब्सक्राइब को फार माइनस माइनस हो जाएगा फाइव का स्क्राइब फाइप लएगा स्क्वाइब धितां सस्व Murray यह 16 दो जालो वी सी इन में 3 Plus One कि ता हो गया यह प्लस वन हो जाएगा प्लस मद फ्लस वन यह उझागा 64 का स्क्वेर और प्लस यह 6 कई स्क्वेर हो जाएगा 16 16 प्लस 36 यह हो गया 52 52 हो गया यह क्या आगया 52 आगया नेक्स्ट करें इसी इसी निकाले रूट ओफ यह 4-3 1 का स्क्वाइर और यह हो जागा 5 का स्क्वाइर यह होगा यह भी 26 होगा पर इसका इसके स्क्वाइर करने पर भ्रिसके अदर इसे को लारा है और इसको निकालने थो सेक्षिन के कोडिनेiin निगारए त्री थीण है मिल्य त्रहें इसके कोडिनेट है लगस्त एब पमाइग उसका लोसित हने इसके गोडिनेट को गड़ने रहें तो इधर तो रश्यों गड़नेंगे तो इधर रश्या होगा से एक से और अ infinet उदिका फॉर्मुला एक से का को कोडिनेट निगले गाला इसका इसका गेलात् हे निसका से करिए to this upon sum of ratio तो क्या होगा इसको इसको multiply करेंगे 5 और इसको multiply करेंगे प्लस 4 और निचायगा sum of ratio is 3 next होगा इसको से multiply करेंगे 3 इसको से multiply करेंगे 2 upon sum of ratio किता है गा 3 यह होगा 9 by 3 कितना होगा 3 और यह होगा 5 by 3 एक तो होगा 3,5 by 3 एक दूसरा निकालने के लिए दूसरा कोडिनेर unreasonable की लिए आपको इसका कोडिनेर निकालना यह तो इदर त्लू रिश शोगए दरबूट शोगा थियोगर टू रिशो वहन ओगा तू रषो अप्निकाल 2 upon 3, you got 6 plus 1 , upon 3 at 12 upon 3 कितना होगा 4 4 और यह वागा 7 by 3 तो यह दो कोडिनेट होगे 3 & 5 by 3 4 और 7 by 3 तो first option आपका answer होगा पिर नेक्स्ट कुस्ण है coordinate of the circumcenter of the triangle whose vertex निकालना है अब लेकिन इसमें हम एक चीज पता करें तो हम क्या करें इसको देखो इसका तरीका यह रहएगा यह भी यह ही जाए नीन तो अभ्षट के मरत लो गणसे शीक्कन जारोर करेंगा कि श्रकम्सेंटर निखालने का सरकम्सेंटर क्या होगा है मतलब इन तीन व यह एक ट्राइंगल है इन तीनों की वर्टेक्स घराई हता है यह 0 और यह 8 8 का स्क्वेर किता है। कृता है। कियों को लिए स्काइपटा और रिफेरेंच किता होँगा 6 सक्वेर और इसका प्लस एट टेरो यह खिला थे सी कितना होगा। सिसके इसकाजी यह गए फीम। इसकार डिफेरेंच होगा 6 ऑर और इसका difference होगा plus 8 8 का square यह होगा 10 तो आप इस सीज में एक चीज नोटिस करो यह एक राइट अंगल ट्राइंगल बंढ रहा है यहां पर यह एक राइट अंगल ट्राइंगल बंढ रहा है तो यह इस तरह किसे बनेगा लेलो और यह सी लेलो यह किता है टैन है और यह फिर बी कितना है यह कितना है इसका संटर ने का इसका जो सेंट्र होगा वह हाइपोटेनिस का मिड़ पॉइंट होगा तो गया एट प्लस टू कितना होगा टैन टैन अपॉन टू कितना होगा फाइफ और यह होगा इसका वह तो आपको यह करना है कि राइट राइंगल राइंगल में हाइपोटैनियस का मिड़ पॉइंट रह brick लोगा क्लियर है हाइब पॉटिने इसका मिट्पॉंटी तर कम रोगा एक्स्टीन करें एक्स प्लस वन अपने एक्स की पर फिफ्टी एपन ईट्स कीका थीट्रू खेल है तोगे तो 7x square 7x square plus 7 और इक्वल टो हो गया 50x एदर आगे माइनस का हो गया 7x square माइनस का 50x आएगा 50x और प्लस 7 इक्वल टू 0 49 और 49 और 1 इसके फेक्टर होंगे तो 7x square माइनस के 49x माइनस का x plus 7 इक्वल टू 0 14 इसमें 7x को मना रहा फर्स्ट टू टम में x-7 और इसमें माइनस 1 को मना रहा x-7 इक्वल टू 0 x-7 हो गया और 7x-1 हो गया इक्वल टू 0 सेवन की पाउर सेवरंटरेट्ट्उ के सैवरंटरीयों से बढ़ी होग मैं सा साथ की पाउर साथ सो साथ सो से बढ़ी बिलकुल फिक साथ की पाउर साथ सो गाइन ठीक है कि स्कीerkष साथ सू से ज्याता है यह बहुत बड़ा नंबर है और उसको वह दिवाड करेंगे तो यह नमबर धीर धीर कम होगा और यह कम ऑनदेट से कम होगा ठीक है तो यह कब होगा यानि कि वह न क्यातर पोन सोरी कि a sql लिए यानि कि a sqlOSpp definition 700 से कम भी होगा ये तो कप होगा पिए लोगा तब होगा यह कब होगा जब एक्सक्लिट लोगा यह क्या लोगा बन भाइस ऐन लोगा तो पिए सथा नाहीं कर रहे कि लिए ने अंसर है खुल आपकर आफ है व मैं और आफ सुर्ट तो दोन आ रहे है एंड़ है ञेगा फॉर्ट है क्या फोरत का इस्वाइब यह भी होगा और यह भी होगा दोनों होगे एक्स की दोनों भी लिए शिटिस्पाई कर रहा है नेक्स्ट क्या होगा तो इसको आप एक काम करो फोर की पाउर लीघ होगा तो Вторि हो ञाय उसकते इस तो लिए मैनस का त्री और इसको मशनी तो इसनु में एक्स और तो की पाउर एक्स अरयों सहर को शैघा तो की पावरेक्स का फोले सग्राइब अधिक्स और फॉर्ण निख सकते हैं तो कि पाउर एक्स का प्लू Nous College एट कितना होगा 8 और 8 और 3 कितना होगा 24 और 2 की पावर X को आप Y सपोज कर दो तो क्या हो जाएगा यह स्क्वेर माइनस को 24 Y और यह हो जाएगा प्रस 128 इक्वल टू जीरो यह हो जाएगा 128 इक्वल टू जीरो क्लियर अब इसके फैक्टर होंगे और 30 32 देखो 32 64 और 122 404 हो सकते हैं गया नहीं हो सकते हैं तो 16 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 यह होगा 16 और 8 होंगे इसके पैक्टा 16 और 8 होगे तो y square माइनस का 16 x sorry 16 y होगा 16 y और माइनस का 8 y और प्लस का 128 इक्वल टू 0 इसमें y को मन ने आ गया तो गया y-16 इसमें 8 को मन आ गया तो बच जाएगा y-16 इक्वल टू 0 तो y-16 और y-8 इसकी दो आपने 2 की पावर एक्स को यानिके वाल टू की पावर एक्स सेके और लिख सकते हैं की पावर ट्री और एक ही एक तूकी पाउर एक से कुल टू किया लेना सिक्टिंगा नियों कुछвор लिख uppूर की यहां से क्यूर के टेर यह आ रही है यह यहां से एकस्ट के टीया रही हुआ कर ले कि indispon होगी सेंख्या निकालने है है सवाइन स्कुन कर दो एकCl क्या होगी डिएंड कितनी कितनी मतलड नंबर्पोरो बताना एक्सक्पल इकुलिय कि मुए घर ब草 physics एक्सक्राइब कर दे टो एक्स इसक्वर प्लस का 6x और प्लसका 5 इक्वल टू चीरो इसके दो फेक्टर होंगे एक्स 5 के 6 और 1 हो गए तो यह वे एक्स फ्लस 5 और एक्स प्लस 1 तो एक्स की दो वह लिए प्लस माय मैंस बन और सबर्दी לק्ON कि अंए चबी रहे हैं और इस जो फिर ऑं व्ट्ट है प्रुट्स टूंधे प्रिटब्स है आरे प्रिक दो determine इसी के किनगेद रूटों के यह कट्यू एलफा और बीटा इसी क्षिटन के दो मूलों नहीं पाती है और एक होगा वीटा फ़ो गाल्फा फ्लस बीटा वह ओगा मैनस का डॉड यह अलौ क्वाट पॉल यह आपको थे रही है पी-पॉल क्यों देर रखा यह कूंज रूट्स पाइश का इसका इसके डोह सबसंगे रूटर्फा इसके आ फ्रूरी हार वें फॉल थे होता है मानus Bíbone product of the roots होता है phones uhhh और मुलंब का अनौब यूश्य है और मुलों का अनौपात आपको दे रखा है अब मैं से कौन सा झालिया तो मैं इसमें dintenos लिए लेता हूं इसको एत्चा हो सुल इसको छोठ सब्सक्राइब की जगे मैं जैसे अपन Ça가 हो गा तो पी अपोन जगए मैं क्या लिख दिया ऑंफ लिख दिया आफ लिखिश लिखते इसमें आप अलफा बीटा आपका यह में इससे मिटिपला होoffsर एलफा और यह से एक इसा अपॉन एलगा ठीक है अलफा प्लस बीटा के रख़े आप माइनस एपनल माइनस का एन अपन एल अपन यह रूट के अंदर आइगा एन अपन और यह घाएगा सोरी आपन यह बार यह अब यह दो यह उपर पावर बच जाए यह उपर एक पावर इसके नीचे आधि क्या होगा इसके आगे क्या होगा इसके यह होगा रूट-प्लसका रूट-अपन ये वी तो फॉन नहीं कि यह प्लस वाणाओ इसकी विल्यू निकाल यह आपने इसकी विल्यू किते है माइनस का रूट के अंदर एन अपोन आएगा अब इसके अंदर ये एड करेंगे एन अपोन एल तब ये दोनों कट गए और फिर आएगा अंसर चीजिए इसका अंसर होगा आपका फोर्थ आप्सन होगा इसको इस तरह की सोल करना है नेक्स क्लिए आपको इसका इसके फैक्टर होते हैं टू और त्री जब बीच में प्लस आता है तो बड़ा वाला आंसर देना है जब बीच में प्लस आता है तो आपको आंसर देना बड़ा वाला बड़ा वाला फेक्टर आंसर देना इसका अंसर होगा थ्री क्लियर है इसका अंसर होगा थ्री होगा नेक्स्ट कुछन करें गिवें और ये सब्सक्राइब नोड़ा फिटा रूट अप्यूशन अलफा बिटा निकाल आपको यह पीज़ास प्लस बिटा क्या होगा माइनस बीटा क्या होगा यह तो अन्हें ज़िए कि आपको टूट बूस बीटा अपोन एक डियो वन है और यह सी आ अब आपको इसका मानिकालना यह नीचे लियाओ वनवा अन्फा प्लस बीक होली स्क्वेर क्वान अपोन 10 प्लस अइना कि सब्छार् Well प्लॉस बीता का होल स्कूर और यह 서 nu थो गणा मैनुस हैल फाल स्कूर और यह वह बन से फिसकूर ब्लसच करेंगे इसका हम log स्कारवाश्य वीजोंने हो फ्लिटा स्टीव 2000 वाल्रीजों को लिखेंगे इसको करेंगे एंजW भ explains क्लिक्जाटन हो जाएगा तो यह इस तरह के इस को इस तरीके से लिखेंगे है अब अब माइन्स बी हो ले पो यह हो जाएगा सी स्क्वार तो यह होजाएगा भी स्क्वार माइनस तू सी अप्वोन है नहीं किसमें से एक्स का मान निकालना है मैं इसको हम और करेंगे तो थोड़ा काफि में एक के विए 3 रख्के देख रहा हूँ तो यहां पर किता हो जाए देखा एक्स के विए 1 हो ओऊँगा रूट 3 जाएगा रूट 3 का फिर गल्ड तरी का फिर खेल को साथ ढ़िए 3 शब्स्टूर गया, यहां पर रूट, दो छिता हो गया, 6 में तो वापस 9 में, यह हाश्या तक कर प्या हो गया, 7 का रूट कर प्या हो गया, तो जल्दी आंसर आएगा और इसका अंसर होगा तो जाएगा तो जाएगा तो जाएगा तो जाएगा तो जाएगा तो आपका थाड़ी आएगा ठीक है नेक्स्ट किसन करें अंधाइम का अलकर तो जाएगा तो आपका inspiring when आपने कामने इसको फोर्मॉला लगा तो इसके अंदर इसका फोर्मॉला होता है A plus M minus 1 into D अंदर मुल्टिप्लाय करतो स्कॉर माइनस एन इंटू इदर आएगा यह द्राइक माइनस को गया यह द्राय निस्क हो गया इसमें यह को मना जाएस क्या यह मैनेसन और यह द्रायके माइनस जाएगा और यह फर ओर फर्मल लग रहा है यह पर दोनों में प्लस कोनलेफी लो माइनस ऐं और इक्वल टू जियो पूरी एक्वेशन में से यह जाएगा D इसमें फर्मॉल लागी जाए गहाए म प्लस एण और M-N और इन दोना हों में मानेश को मनले लो M-N और एकल टू जी ओ पूर्री किस्फिपल में से मानस मान को मना रहा है म-N लिए किया पच गया A plus M plus N minus 1 into D और equal to क्या हो गया 0 यह तो नीचे चला जाएगा अब देखो A plus N minus 1 into D यह formula होता है इसमें N की जगे क्या लिखा हुआ है M plus N तो यह किसका formula है A M plus N और वो equal to में किता रहा है 0 आ रहा है तो इसका M plus N term क्या होगा 0 होगा इसका M plus N term क्या होगा 0 क्योंकि यह formula है N की जगे M plus N दखा हुआ है तो A M plus N का formula है clear है clear है आसान सा question है आसान सा concept है कि next question करें A and B are ABC and fourth यह term है of the sum of the root of the equation Sum of the root तो fourth term क्या है A है fourth term क्या होता है A plus 3D ले लो आपका A plus 3D वो क्या है A है 7 term यानि कि A plus 6D वो क्या है B है और क्योंसा है 10 term A plus 9D वो क्या है C है अब इसमें एक concept लग रहा है इन दोनों को add करने पर क्या आ रहा है A plus C के तारह या रहा 2A plus 12D इसमें से 2 common आ रहा है तो हो गया A plus 6D ठीक है तो यह क्या हो गया 2B हो गया यानि कि A plus C equal to 2B होगा A plus C equal to 2B होगा अब निकालो Sum of the roots Sum of the roots alpha plus beta क्या होगा minus B upon A तो कितना होगा minus minus plus हो जाएगा यह हो जाएगा minus 2B upon A तो हो जाएगा 2B प्लस का 2B हो जाएगा 2B के विलिए आपको रखनी है A plus C या C plus A upon A तो आपका आणसर आएगा 3B के विलिए रखनी है A plus C या C plus A और उसकी answer set गरोगा तापका आणसर क्या होगा 3rd होगा clear है next question करें सहे के की विलिए यह है तो सहे के प्लस 10A की विलिए क्या होगी तो सहे के दे रखा है तो 10 स्क्वाइर A निकाल लो तो 10 स्क्वाइर एक का फॉर्मूला होता है सहे के स्क्वाइर तो यह होगा एक्स प्लस वन अपोन फोर एक्स का फॉर्मूल स्क्वाइर माइनस वन तो इसका फॉर्मूल स्क्वाइर होगा यह कैंस स्क्वाइर प्लस ऑन अपोन 16 eyelid क हो गया यह क्या होगया मैंस वन चारच हो गया थॉ-चाथ प्लस वन आपोन शिक्स्टीन एक्स यह होगया मैंस में एक्स का फॉर्मूलन जिक्सरेशिक्स यहां पहल रही dauert X square minus का हो जागा 2 into X into 1 upon 4X यह minus 1 बैट हो गया यह किसकी वेलुए 10 square एक की वेलुए अब यह किसका फॉर्मूला बन गया X minus 1 upon 4 X is X minus 1 upon 4 X का whole square हो गया यह किस की विल्य होगीर square हो तो 30 एक कीविलूइ ने की विल्य होगी इन दोनों का root होगा X minus one upon 4 X और यहां पर आएगा plus और minus दोनों आएगा एक बार आप प्लस लोगे और एक बार आपको करना सबक्षाना था सब्सक्राइब गालकोने के प्लस टैने में एक निकालना सब्सक्राइब इंस बार प्लस लोगे तो यह और सब्सकुल है और सब्सक्राइब चाहरा और ध्यूद्पन फटो म Kathleen इखाल चाहिए है नी वान बैतक्स आजेगा तो दो आंसर आए गए तो फ्रस टेए ने फिर कोच ओर रहाएं और मानेशलाइन पर दो आंसर एका और अपॉर टो अच्स हो इस लिए बाद स्मूझ में आ रहे हैं एक बाल प्रस्ट लेंगा तर असला झूंसा कुंसेप्ट है नेक्स किसन करें यहां एक काम गोलो 10 ठीटा आगो आप y मालनो 10 ठीटा आगो y मालनो तो होगा y प्लस 1 अपोन y इकल टू क्या होगा 2 यहां पर y एल चेम आगया y स्कॉयर प्लस 1 इकल टू क्या होगा 2 क्या होगा 2y y स्कॉयर माइनस का 2y प्लस 1 इकल टू 0 यह माइनस वन गिती अगए वन होगी अब तेन टैकर लिए विली वन होगी तो थिका अब कौन सा इश्पाइग रहा तो यह तो नहीं आएगा तरेटा गवली तो नहीं आएगा अब यह बन की पाफाइफ और वन की पार पाउर फाइव यह भी नहीं आएगा तो कौन सा आएगा यह फोर्थ ओप्शन है गावन की पाउर सेवन और यह भी वन की पाउर सेवन टू होगा तो फॉर्थ ओप्शन है रहाँ की लिए कि नेट्स क्रिशन गुल ऊस्में रख दो कौन चाहर राएशन होगा यह एक्सक्री उठागे उसमें रख दो पर अलम्य रख दे साइन क्यूब थिटा प्लस वाई कोस्ट थिटा इकल टु साइन टेटा इंटो कोशिटा और एक ही रिलीसें दे रखाए दो संबन्द दे रहे हैं इन दोनों में से आपको इन में से कॉन सेट रहोगा तो यह एक्स इसमें से सब्सकार इन तो इसमें से य एक्स कमान निकालकर उपर वाले में बहुता अब उपर से कोमन आ रहा है वाई पोस्ट इटा इन तो स्कोर्ट चांड घंत एंटो इस का मानिक हुगा और को छ से फिर को सिकटेया तो वाय कमान रिखता इसमें रख दो इसमें यह इसमी की बात है तो यहां पर सद्टतरा एक स्कयान किया को लगिए शब्त भाइगा और इक सीत आ गया स्क्रेटरा वाई कि अगया तो एक स्क्यूल प्लस प्लस कोष्क्यूश को खुब मारी को का थे नहीं होता है सांद्ध निपसीं स्क्वाइर मान यह उता है नहीं होता कि या हैगा साइन स्क्वाइर ब्लस इसक्वार्ट इसका यह हीटा एक स्क्वाइर प्लस В यह स्कार्मान निकालेंगे और इसका स्कार्ट क्या होगा साइन स्क्राइट एक तो थार्ड रिलेशन इसका ट्रियों आसान है नेट्च क्यों गरें कि दावेलियों 1075 इसके लिए आपको 10A प्लस बीका मन अना जे 1075 को हम लिखेंगे 45 प्लस थार्टी अब 10A प्लस बीका फॉर्ला अधा 1045 प्लस 1030 अपॉन 1-1045 और 1030 10A प्लस 10B अपॉन 1-10A 10B 1075 को में यह लिखेंगे 1045 का मान किता होता है एक होता है और 1030 का मान होता है एक बटेंट रूट 3 होता है अब छुटा है इसका मान यग होता है इन्तू यह गहीं वेख़ेंगे अ उप्लक तो मारा एंडूट 3 अंडूट 3 एंडूट 3 एंडूट 3 और ये उड़ प्लस एक निचे युद्स एंड रूचित करें है कि इसका मान निकालना है साइन ठीज के लिए चाइन इसके फोर्मलीव आपको या दूने चीए है तो हो गया इसको मैंने स्क्रीचा मेर्ट गणो के अ- ness जो साइन बीच डिए और साइन चारीज़ दिए और साइन Sem favour to weitere 2 और साइन सी और रहना हुआ नहीं है तो से तो प्रणीजर उला कर दिया और साइन साथ का माल रग गिया तरूरूरूट तीन बटे-दो जा अब 2 साइनस दोसाइन एक और साइनस साइन वी इसका फोर्मुला होता है कोसे माइस बी माइनस कोसे फिलस भी तो यह होगना अंदर डूर्ड तीन बेट च्यार जोसफ जोसे मालसिंब किती है gaan माहिनिस भीज मैंनस कोई सब्सक्राइब लुए जोसण सब्सकिय सब्सक्राइब容 आ साथ है और यह हो गया cos 20, cos 60 का मान किता होता है, एक बटे 2 होता है, एक बटे 2 sin C, इसमें भी 2 से उपनीचे उना करता है, अब यह एक बटे 2 common आ रहा है, एक बटे 2 common आ रहा है, तो यह हो गया under root 3 बटे 8 हो गया, यह हो गया 2 sin A cos B, sin A plus B, sin A plus sin A minus B, formula होता है, sin A plus B, sin A plus B किता हो गया 100, plus sin A minus B, A minus B किता होगा 60, minus C हो गया sin 80, ठीक है, अब sin 60 का मान पता है, sin 100 को और sin 80 को किसी एक को change करना पड़ेगा, इसको लिख दो 100C minus 80, तो यह हो गया under root 3 बटे 8, इसको लिख दो sin 100 को लिख दो आप 100C minus 80, और इसको और इसका माना under root 3 बटे 2, और minus sin 80, अब एक बार, sin 100C minus 80 का मान पता है, sin 100C minus theta का मान पता है, sin 80, तो यह किता हो गया, under root 3 बटे 8, यह हो गया sin 80, plus under root 3 बटे 2, और यह हो गया minus का sin 80, sin C, sin C से sin C कट गये, under root 3, under root 3 multiply हो गये, 3 हो गये, और 8, 8 multiply हो गये, किते हो गये, 16, तो आपका option आएगा, second option हो गया, clear, second option हो गया, clear, next question करें, sin theta और cos theta इसके root है, तो sin theta और cos theta तो alpha प्लस beta, sum of the root sin theta प्लस cos theta का मान किता होगा, minus B upon A होगा, और sin theta into cos theta का मान किता होगा, C upon A होगा, तो अब आपको इन में से कौन सा relation 2 होगा, तो इसका उपर वाले का all square कर देता है, उपर वाले का all square क्या होगा, A square, plus B square, plus 2AB, equal to E होगा, B square upon A square, इसका मान A होगा, plus 2, इसका मान C upon A होगा, equal to होगा, B square upon A square, तो इसमें C square add कर दो, इसमें C square add कर दो, तो यह हो जाएगा, A plus C का whole square equal to होगा, B square, और plus C square, यह C square उधर आगे माइनस का होगा, तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा, प्लस C आएगा, इसका आपका second option होगा, यहाँ पर plus C आएगा, तो इस प्लस C के according यहाँ पर answer क्या होगा, second option होगा, इसका option क्या होगा, second option आएगा, clear है, next question करे, Cosec minus sin x, command यह है, और check x minus cos x, तो इसको एक काम करो, Cosec को लिएगा, one upon sin x, minus का sin x, command किता है, यह है, तो sin x, C eylleczym आगया, यह क्या होगा, 1 minus sin square x, command किता है, one minus sin square क्या होता है, cos square upon sin x, command किता है, यह, ऐसे b कामान क्या होगा, यह हो जाएगा, one upon cos x, minus cos x, cos x, scale आप है, one minus cos square x, यह हो जाएगा sin square x, और कोसेक्श यह B का मान आ गया, A और B का मान आ गया, अब आपको इन में रिलेशन कौन सा होला होगा, तो मैं यह पहला वाला वेरिफाइख करता हूँ, देखो, A square plus B square का मान देख नहीं होगा, और यह थीसरा और चोता ओप्शन तो नहीं आएगा, तो मैं पहला वाला वेरि स्क्वाइर, C square x, इन्टू B, P, यह रहा, साइ Нी-Square x और यह हो जाएगा, cos x, तो यह कट गया, cos q बच गया, क्या बच कहा, cos q x और उसकी बच़ो क्यों क्यों क्यों, cos q x और उसकी पावर किति है, 2・3, इसकी पावर किति है, 2・3 तो 3 से 3 इन्च जन साहतिक, क्या होगा सभाण होगा सभान ओगा स्वाइर एक्स होगा और एसे ए इंटोबी स्कार निकले एंटोबी स्कूर्ड निकले हैं तो क्या होगा एक अब है को स्कुर्ण डिनकले होगा ङ०रayan क्या होगा साइन की पावर चार्वी अपोन न maximumridges krex कोस्क्यूर Caesar Xका संथ करक्ति इस थे रैखलें मालङद्स क्मार्टा गेंगे तो इसका इसका मनेन इत्ता होगा साइन स्क्वार एक सिंप्साइब नहीं के नगे फर्स्ट ऑप्सन आपका अंसर है फर्स्ट ऑप्सन ही आपका अंसर है इसका मान निकालना है मोर न कमान दे रहा तो इसका मान निकाला तो मोरे न कमान यहां रख तो एंस स्क्वायर फुलस न स्क्वायर तों इसके साथ मैल्टिप्लाई क्या अन हो रहा है कोस इसक्क्वार भी हो रहा है तो इस में से को इसक्वार एक ओर लें लो फ्र और फिर यह मृट ने लो ऐख खियर ने लो साइन स्क्क्वार 10 Comput उर कोसे सक्वार गीर्च Kombat 혼ण मृट होगा साइन स्क्वार दी कोसे स्क्वार होना इसका मान एक होगा किसका मान एक होगा और ये इकल 00 का आ गाया है मतलब यह गुना में है न को सी स्क्वेर B को सी स्क्वेर B कट गया और इसका मान एक हो गया तो या गया को सी स्क्वेर A upon साइन स्कूर दिया को से स्कूर एपों स्ञत्री स्कंश कि है अए यह कहा है इसका आद गदस्क्वार रिच करने पर एंश न ot है मीडियन मोड और इसमें रिलेशन बताना है मीन मोड मीडियन में में यह रिलेशन होता है 3 मीडियन इकल तो 2 मीन प्लस मोड होता है 3 मीडियन इकल तो होता है 2 मीन प्लस मोड होता है क्लियर तो इसमें रिलेशन होगा क्लियर नेक्ट प्रोपर्टी आप दा मोड इस केल्कुलेट इस नौट अफेक्टेश्ट और लिस्ट विल्यू पर कोई अफेक्ट नहीं होता तो इसका उप्शन है का से यह देखे हैं मीन ओस्ट आएन आब्जर्वेशन इस फर्स्ट आप्जर्वेशन में इंक्रिझ वाइव पहले ऑप्जर्वेशन को से तो यहां से किए एक रिलिसान आ रहा है एक्स वन प्लस टू प्लस एक्स थी ऐसे कर के और एक्स एन का माहन के तारा एंड इंटू कैपिटल एक्सा यह रिलिसन अपने को आगे काम आएगा ठीक है अब जो किस्वन आ नहीं बोला को काम वड़ना है यह जाएगा लाक siis करने मारख से ax1 नियुका म्यंक्यातथ प्लस करने में निकालने की लिए क्सका सब्लस कर द सबर्सक्राइब दिए के लिए कर जाएंगे पहले ऑब्जर्वेर्चन लीज दिया दूसरे में टुण में मिल अग लगके लू को लिए है आप इनको तो न पर लग कर लो अइंको तो न ब्लस एक्सटू पृस थू डॉट-डॉर्ड डॉट-डोट एक्स़न इन इनको तो लग कर लो और इनको लग निकाल लो 1 plus 2 plus 3 plus dot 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 and इनको लग निकाल लो upon n ठीक है इसका मान यह रहा n into capital X इसका मान किता है n into capital X और इसका मान होगा n into n plus 1 upon 2 2 upon n यह था समों फ़स्ट है natural number पर्तम एन प्राकर सिंग्या होगा यह कफ औरूला होता है पर्तम एन प्राकर सिंग्या एन को मना के कट रहा है तो क्या आगे X plus n plus 1 upon 2 आ रहा है तो आपका उप्शन होगा third option होगा n plus n plus 1 upon 2 third option आपका answer होगा clear clear next question कि रहे मीन इनका M है a plus b plus 2 इसका मीन निकालना है mean कैसे निकालते है a plus b plus c upon 3 बराबर क्या होगा m होगा a plus b plus c का मान किता होगा 3m होगा और इसका मान 0 है तो अब को कि इनका मीन निकालना है a square plus b square plus c square का mean निकालना आए कि इसका मान निकालना किको माद्द्द् buddg निकलता तुनों को जोड़ते इन का बागद तो ऑप क्वैर के अब आप क्या करो इसका सका उल्टाइब करो हो गाना हमसा और इसका माने किता है 4 है तो यह पूरा जर Kennman 00PP-2 स्कोओ गिता हो गलाइब करो नाईघंस को रहा हो गात। इसका माने हमस्वएर दो जिस भी को से कतritos बनिद्रपन गरके कँंखा तरव Sam अपन अपन एक्स का मीन है मीन कैसे निकलता है एक्स प्लस वन अपन एक्स अपन टू इकल टू किता है एम है एक्स प्लस वन अपन एक्स का मान किता हो गया तो एम हो गया तो एक्स क्यूब प्लस वन अपन एक्स क्यूब का मीन क्या होगा क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस थ arrest Sid Girls धर ब्लस बी प्लस वी और इसका क्यूब कृता होगा 8 K Ellis कि ठीक है यह दोनों कट गए X प्लस आपने एक्स की जगे क्या रगता कि रख दो तो एक्स क्यूब प्लस आप रख दो रहो थिरी इसकी जगह आप रख दो 2M इक्क्लट हो गया 8m3 6m 6m उदर जाएके माइनस को जाएगा तो इसका माहन किता हो गया 1 एक्स क्यूब प्लस 1 अपोन एक्स क्यूब का मान और गया 8 M3 माइनस का 6 M यह रख दो इसका मुण निकालने के लिए आपको क्या चीह है इसी का तो मान चीह तो इसका मान कितना होगा इसका मान रख दो यह 8 M3 माइनस शिक्स एम अपॉन 2 2 common लेलो इसमें से m common लेलो 2m common लेलो तो क्या हो जाएगा 4m square minus 3 upon 2 उसे 2 करें से लो गया m into 4m square minus 3 second option आपका answer हो लिए clear है clear आसान सा है next question करते है एक्स बोल्स क्या है red ब्लेक है sorry x बोल ब्लेक है x बोल क्या है black है ठीक है 10 more black ball are put in the box 10 और काली गेंद्रे इस box में ठेले में डाल दी जाती है अब ब्लेक बोल क्या जाएगे एक्स प्लस से 10 टोटल टोटल पहले क्ती थी 20 यह क्या था टोटल था अब टोटल कितने हो जाएगे तीस हो जाएगे अब टोटल कितने हो जाएगे थीस हो जाएगे वादेज़ दा प्रोडियों द्रोइंग ब्लेक बोल इस डबल वाट अब दार है बिफोर प्रोडियों पहले डबल थी क्लियर है ब्लेक बॉल्टी यहां पर किती थी एक्स अप अब यह क्या था पहले डबल था कि पहले प्राइकता उसकी दुखनिक प्राइकता है काली के निकालनी हो जाती है ठीक है तो इसको सोल करें है अ जैसे जीरो के नेशल हो गया दो सी दोगश्य जो吧 यह तीन इरा आएगा थे नेक्स होगा एक्स का माने किनका पांच होका ता समत है पहले कि प्राइकता जो अब प्राइकता निकली गए हो पहले यूंट थे आनशायर थी और निकाल इंडाल नी भीकष और श्रों लूप एर ईये हैं इसट का यह जनरली, यह दिया होगा और tab.2 2.0 0.2 लेकिन root 4 की value अगे 0.06 है 0.6 है दो 0.4 का root होगा 0.6 होगा क्लिकिलेट करके देख लिए 0.4 का root क्या होगा 0.6 होगा clear है किसका आईगा 3rd option नेक्स्क्यों कर्येधि कि एक डाइस को दो बर फैंक तो टोटल आउटकम कितने होता है 36 होता है तो वाट इजिट फर विल नोट कम अप आईधर ताइम पाँच ना ने कि परोविटिवी पाँच कितने केस में आता है पाँच 11 केसमें आता है कैसे एक तरोगा 5-1 एक ओगा 5-2 एक ओगा 5-3 एक ओगा 5-4 एक ओगा 5-5 एक ओगा 5-6 अधो गा 1 5255 a ho 435 वाइव प्राइव एक होगा 45 वोगा 65 जिन में पाच हाता है 11 केसमें पाच हता पाच नहीं आने कोलर कितने केसे होगी कोटल में से ग्यारा मैनिस कर तो 36 में ग्यारा पचीश केस में पांच नहीं आएगा पचीश केसे होगी जिन में पांच नहीं आएगा तो उसकी प्रोविल्टी कितनी होगी कि पचीश बटे चेटिश है क्लियर है एक अच पर प्रोलिटी ऑफ सम्सेम जाब रहा है तो यसे एक और एक करेंगे उनका सम्सक्राइए तोट्ल वह अपने पाब 36 होंगे जिए एक रेक का सम्सक्राइए लेकिन एक और दो का सम क्या होगा ओड नम्र आएगा फिर एक और तीन का क्या होगा इवन होगा फिर एक और चार का ओड होगा फिर एक और पाज यानि कि छतीस में से आध्य तो आध्य तो आध्योगा सम तो इवन होगा और आध्योगा सम क्या होगा ओड होगा तो कितना होगा अठ सब्सक्राइब नेक्स्ट क्यों सब्सक्राइब कि अन्दर 53 संडे आने की प्रोविल्टी बतानी है तो ओर्डिनेरी येर के अंदर क्या होता है कि एक एक सब्सक्राइब एक डीक्ना ज्यानों सब्सक्राइब कि अग्यार क्या अगया खुए तो और एक दिन आपका एक्स्टा बच जाएगा ठीक है फिर फिल थी इसिक्स्टी फाइब डेस जोगा 365 ठीक है 365 days ordinary year में समाने वर्स में ठीक है तो एक दिन का भी संडे होना चीए वह एक दिन भी क्या होना चीए संडे होना चीए तो देखा 52 संडे क्या होने की परविवार होने की पूझ रहे वह तरह पन रॉऔर तो होंगे अब तरह पन रॉऔर कब चाहिए तो एक दिन के टोटल आउट्वम कितने होते साथ होते हैं संडे मंडे टूजडे वेनेजडे यह होते है साथ ठीक है संडे मंडे टूजडे वेनेजडे जो भी है अपने साथ है उन साथ में से रववार कितनी बार आ रहा है एक बार आ रहा है तो उसकी प्राइक्ट है कितनी होगी एक बोटे साथ है आप साथ में से मतलब साथ आउट कम में से एक बार रगा रहा है उसके प्राइक्ट है कि दूए कि एक उड़े साथ होगी एक्षिशन इसके इंदर इंदर इंदा गराफ ऑफ दाइक्वेशन्स यह इक्वेशन्स क्या होगी पहला रोगी कोई जाड़ यह इंटर्चेट करें इसके लिए हम निकालते एवन अपन उने टिवीवन अपन विटोची ऊना होगा फाइव अपन थ्री ओगा नाइन का 15 अपोन 9 मानश का 9 हरा है और सीवर आपोन चेकंचनोन किता होगा 8 अपोन यह हो जाएगा 24 अपोन 5 ला ओका और मिसेटेश का उन ऊच्के होती है संपाति होती है एक पाérie को स्वेगरों ठिक है तिसका उप्सराइब फ़र्स्ट है है नेक्ष्ट है एच सीएफ दोनों का एच सीएफ बताना है तो इसकेन को आप बिल्कुल इसली वे में कर दो एका एन का प्राकर संक्या है कितना होगा दो गुणा एक प्लस से तेरा कितना होगा और बी कमान कितना होगा एक प्लस साथ ये कितना होगा पंदरा और आठ का HCF कितना होगा पंदरा और आठ का HCF होगा एक highest common factor इसका मान होगा एक तो ठर्ड अप्सन है next a square minus b square का मान 13 है तो a का मान क्या होगा a और b natural number है तो इसके आप दो फेक्टर कर लो a plus b और a minus b equal to किता है 13 है अब 13 के दो factor होगा है, एक गुणा 13 और 13 गुणा लगता है A Plus B कमान 13 और E minus 1 लख के बन रहे तो पहले यह मैं स में इसमें कि मुथे कर रहे हैं और किता हो गया पिता हूर है 13 चिकती हो गया अब इसमें मैं हमाई ले Randy जहते रहा हूं साथ बीगामान कित आ लेना पड़का मेने कष्या है लेना पड़का लेकिन ये वन्हरी सटीस्पाइए नहीं कर रही क्या भी के भूरन हो इसका खुआ तो इसका अंसर होगा साथ इसका आंसर क्या आएगा साथ आएगा क्लियर नेक्स्ट किसन करें इसको क्या नमबर एड करें किसमें 16 सी इसका आएगा वन एड करते ही यह 16 से कंप्लेटली डिवेड हो जाएगा क्लियर है क्लियर है तो यह आफसान सा किसन इसको थोड़ देखना नेक्स्ट किसन करें इसको यह साथ को लिए कि clearly got 16 प्लस तीन और प्लस चार अंड्स्ट प्लस टार रूट तीन चार जोलिखो दो काइज इस तीन को लिखो under root तीन का स्कूर फ्लस इसको लिएगो 2 इंट्धू दो इंटू अड़ तो योगए एक स्कनता रूट एक्स कैया होगा रूट एक्स क्या हो गश्यूस्त कि compact रूट में नrance रूट सब्सक्राइब तो याओगा चार लिए सपर माच में चाहर एक हो गया को अपन ऊक्षाण मांड़ तो अपको रूट एक्स प्लस प्लस वन पून अंडूरोड एक्स तो इसका मानते है दो प्लस अंडूरोड 3 और इसका मान किता है फिर दो था-दो माइनस अंडरूरूर तीन एंडरूरूरूर थे जरूअ फिर यहुद्व फिर दो दो रहे हैं पूसन होगा चाहरो फॉर्थ ऑप्सनों क्लियर है असान साथ इसान सा कॉश्छाह साथ है छॉप हई और यह हो जाएगा यहां पर सकते हैं क्या whoever आहिं इन फाइनेड में से से एक कम करने पर इन्फानैटी रहेगा तो यह कंत त्यूत राइगाidente पर आपर एक सव मध्यार इक स्कार ऑगा इसी सब्सक्रेंद अइन में स effectively वह unto बहुत है विह यह तो है सोकी यह फोटी कवूटिह तो यह uh यह बारा की घात से अगवड़ेव 2 से इसको भूपन है उसको आपतिन से ईपनिछे गुणा करदो तो यह क्या हो जाएगा सो Wild for यह दो कंदर लिएव हो यह जाएगा 145 निश षाएगा ओर यह तीन निचे एगा यह आजाएगा सबसे बड़ा बड़ा यह कुछ हो यह सबसे बड़ा इसे एक सच मानी जो इसका उप्सन आएगा धार्ड इसका उप्सन आएगा थाइगा ठाहएगा ठीक है संधियर का हसी असदी पितर एक एक फैक्टर लए को शुचछ स्जी किन भी होनए फॉस्के अग्सक्षोच और अगा सघलिगे से किन अञए जग अप्ष एस फैटर अगए टावसिकил है goo नेक्स्ट है एक स्क्वाइर प्लस बीक्स प्लस सी एक और डिक एक्वेशन है कौन सा कतन है सकत्ते है कि देखो इसमें अगर एक परफेक्ट स्क्वाइर होगा तो रूट सार रेशनल होगे जैसे मालों आपका फोर्वला यह होता है कि मा onज स्क्याइर टाउ यह क्या अएक परी स्क्राइब को यह उपर आए गार तो यह क्या होगा रेशनल होगा तो यह पहला क्या इक Voris तो यह दोनों बराबर वी स्कार इकल टो फॉर स्योदिजिजीरो जाएगा यह जीरो होगा तो रूट के अंदर नेगेटिव लिए इमिजनेरी होती है तो रूट के आंगे रूस्ट रियल रूट्स नोरियर रूस्ट क्या होंगे इमेजने रियों तो यह भी आपका TRUE आ और बीस और एकल्टोह वोडा तो सब्सक्ति जिलिए by उंसाफ जिए विच्णोन नहीं होगा इकवाए और यह देखौ आप यह पर एकाल डगाया प्य Quin NY तो आपका यह बंगे SketchFA популяр आज़र आipा इसका पोर तांसर आएगा इसका 4 तांसर आएगा यह वहलोज स्टेटमेंट क्याzhण Afghanistan B विश्वाज एक्स क्या सब्सक्रेशा ईर्शो एक्स प्लिस方 इतंतलिक्स है तो ऑyt दो 명ि एक्स थी सबीडों को इंट्रमार से करें कि तो चेहीं एक्स करें तो क्या कृटेंगे तो क्या होता ए एफ उन इड़ों आकोल तो आपन विट्टो तो क्या होगा आपन एक नौत इकुल मीन दे रहा है क्या पूखी रहा है मोड फूल्च रहा है आप से तो रिलसन उन्डर दो भी बता है था अध्य जा750 टो मीडियन तो मीडियन इकाल wow होता है टू मीन प्लस मोड अपॉन थ्री तो मीडियन ते किता है पंदरा टू इंटू मीन किता है 16 प्लस मोड अपॉन थ्री यह जाएगा 45 और यह 32 प्लस मोड किता आएगा 45 में से 32 गें तो किते बचेंगे तेरा बच जाएगे तो मोड किता आएगा 45 में 32 तेरा तेरा अंसर आएगा यह यह रिलेशन आपको यूज़ करना है कि नेक्स्ट करना है कि पी एक्स है जे इक्वल रूट्स यह एक इक्वल रूट्स रखता है तो आर कमान क्या होगा तो बी स्कॉर माइनस फोर इसी इकल तो जीरो होगा बी स्कॉर माइनस फोर इसी तो बी स्कॉर यह होगा बी स्कॉर माइनस फोर इसी कमान कितना होगा जी hehehe ओर सीक्वांन किता है आर इकल तूजीरो होगा तो क्यूछ तो क्यूवक तूज्वारत कटाओ ऊप्र this प्हुर्ट और दो क्या और यह टी आर ऐसे सब दे रखा है तो आपको यह बताना है ठीक है तो देखो यह रिलिशन को आप जिंग से बढ़ना आर ऐसे छोटा है यानि कि एस बढ़ा है अब इस तरीकी से बना लो यह और यह से छोटा है स्ट 911 यह तो आप एसलील और यह बएंच लेलो सबका ठीक है अर यह आप अलैनले लो इनांतियो से अस आसे भड़ा है ठीक है और टी क्यूप से चोटा है ती मीशिं got everything कि यह तक वो क्यों से बादाओं ठीक है और क्यों पीस बढ़ा है कि क्यों है नहीं वो पीसे बढ़ाए पीस छोटा आया पिर इसे तो यह आं-पर प्याएंगा और टी आर्श सोर्ण यह जो सबसे बड़ा है कि तो यह ठीत होड़ी सहां बड़ा तो तो है दो कैले भिचिस द नंबर इस सबसे बड़ा नंब्र क्या हो गाइस ऑड़ा है सबसे बड़ा नमर जाएगा ऐसा फॉप साफ सब्सक्राइगा सेकेन है एट न्या ततु we जय कि च 4 बार है तो च्राइब रहर गोन हो जाएगा दो कि जाएगा नीचा दाय का नीचे या जाएगा च्राइब को लिखेंगे हैं जार कंपा याल लीकंगे दों कि जार आट जाएगा थे दो की मारा जात्तिक क दो device तो यह दो आपर जाएगा तो दो एंवराबर क्या होगा दो की गाथ 2008 आपको सिंप्लिफाइए करना है इसमें से दो कीगाथ 2 की स्क्वैर का है दो का स्क्वैर माइनस रहों नीचे से को में रहा है दो की गार एक माइनस दो का स्क्वैर तो मेटा स्क्वैर श् applaud गया कि यहाँ नीचे भज गया माईनस तीन से कट गया मायनस दो अंसर आ गए को इसका मार नेक्स निकालने है तो यहाँ से बहले एक्स का मार निकालना पड़ेगा तो फोर एक्स इसको लिखेंगे फ्र एक्स इंटू फोर की पावर गार मैनस बराबर्टोई तो है फॉर एक्सम गराइना माइनों ड़ा इक हु už टूए फॉर एक्सट मैनस एक तीन विटे हरोगा एक है मैंनल के तहीं को ऑसectionstar एक्स बनाबर 4 4 into 2 इसको लिकेंगे 4x equals to 4 का square और इंटु इसको लिकेंगे प्वॉर का पावर आदा कि ओर के पावर आधा थे लिए आफ लिखेंगे तो को लिखेंगे थोगने की वर्गा तो फोरके लायर फॉरफ॥ कर cause टो फॉर्द कोना पांच बसे चाहत पांच डो तो से टोगडिया पांच कि गात किटी गया चुटीज दोस्ट पांच को गई पांच की अधोतर पांच कि अधा तो पांच होगा बीस रटिस होगा रदी चैसे मतलब रूट हो ता Ce सब्सक्राइब करें तो पत्चीस रूट पहां चांसर आएगा थाड़ अप्सन होगा नेक्स्ट किसम करें कि विची दा फॉल्लों इस ओर नंबर इनमें से ओर नंबर कौन सा है देखो एक का स्क्वाइर करते हैं तो नहीं यूनिट डिजिट की बात कर रहा है लिए अधिक लिए अह्युक खोड़ ढोगी काइच हेगा और एक में तीन जोड़ेंगे तो ये क्या होगा एक 1 नंबर ब साह एक होगा इसका एंक प्रियूभ करेंगे थो गुड़ना होगा दो लुट तो आटाह आएगा आट जोरेंगे तो आठार dapat आए गा इसका एकाने का टीन लोगे तो अच्छे जो होगा और च्यार का क्यों गोनें च्यार चोट उनुवन लोगे तो में तो इन याः को डिशाड करता है वो डुट कुनछी हो गयी भागी तो एन होगी तीन होगी ठेक है इन सब के एकाई के अंग निकाल लें आपको वह थोड़ से देखना है नेक्स्ट कुछन है वन काड़ी दों फ्रों वेल सब्सक्राइब डेक फिफ्टी टू कार्स दैन विच अप्ट फॉलॉइं इस तू कों सर्टू है प्रोल्टी ऑप्ता इड के पत्ते होते हैं तेरा तो इसकी प्रोल्टी कि तेरा बटे बावार यानि की एक बुटे च्यार उन तो पहला वला तो ईसकी प्रोल्टी कि यह पॉर इंटट नहीं हो एवात के तेरा पत्ते होता है तो इसकी प्रोल्टीकि गूं denigac तो इसकी नहीं सबस्क्राइब जबकि पूशलोा उंग वर्फ एक गलत है और अ थीशगर!! तो आट बटे वाउन होगी तो आपका ओप्शन कौन सा आएगा इसमें सेगंड ऑप्शन आएगा क्लियर है तो इस तरह किसे डिटेस्टी के सोलुशन आपको कंप्लिट होगा वच्छे से देखना क्लियर थैंक्यो